नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। बहुत से लोग प्रश्न पूछ रहे थे कि मैंने क्रॉस के हाथ में अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग पर्वतों पर क्या प्रभाव होगा, इसके बारे में तो आपको बताया, लेकिन रेखाओं पर बताना उस वीडियो में छूट गया था। तो इसी चरण पर हम आगे बढ़ते हैं और आज हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि किसी रेखा पर यदि क्रॉस का चिन्ह है तो उसका क्या प्रभाव होगा। यदि आपने पर्वतों पर क्रॉस चिन्ह क्या प्रभाव देता है ये नहीं देखा है तो आप इसे, मैं आई बटन में इसका लिंक दे दूंगा, वहां आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो फिलहाल हम बात करते हैं कि अगर अलग-अलग रेखाओं पर क्रॉस चिन्ह दिखाई दे तो उसका क्या परिणाम होगा। इस चरण में सबसे पहले हम बात करते हैं कि यदि आपको जीवन रेखा पर किसी व्यक्ति के क्रॉस का चिन्ह दिखाई दे, तो क्रॉस का चिन्ह यदि आपको जीवन रेखा पर दिखाई देता है तो सबसे बड़ा आपको ध्यान देना है कि ये दिखाई कहां पर दे रहा है। यदि तो अगले हिस्से में दिखाई दे रहा है तो ये बाल्यकाल में, यदि ये मध्य भाग में दिखाई दे रहा है तो ये युवावस्था में, और यदि बाद के हिस्से में दिखाई दे रहा है तो ये वृद्धावस्था में अधिक प्रभाव देगा। अब दूसरी जो इसमें विशेष बात आप देखते हैं ये कि ये करता क्या है। यदि आपको जीवन रेखा में क्रॉस दिखाई दे, जैसा कि मैंने पहले बताया था कि क्रॉस कहीं भी अच्छा नहीं माना जाता, किसी भी स्थान पर क्रॉस अच्छा नहीं है, हाथ में कहीं भी हो अशुभ फल देता है। यहां अगर हम बात करते हैं कि जीवन रेखा पर यदि क्रॉस है और जीवन रेखा पर क्रॉस यदि अशुभ फल देगा तो कौन सा अशुभ फल देगा। सबसे पहली समस्या क्या दिखाई देती है, यदि आपको बाल्यकाल में दिखाई देता है तो यहाँ बचपन में ऐसे व्यक्ति को रोग बहुत रहते हैं, बचपन में रोग रहते हैं और कभी-कभी बहुत लंबी किस्म की बीमारियां, छोटी-छोटी लंबी किस्म की बीमारियां हो जाती हैं जो कुछ महीने या कुछ समय तक चलती रहें। एक ये समस्या देखी गई है। दूसरा, ऐसे व्यक्तियों के अगर हम हाथ में सॉरी जीवन रेखा में कहीं पर भी क्रॉस देखते हैं, जीवन में जीवन रेखा पर जहां भी क्रॉस होगा वो एक परिणाम तो देगा ही कि आपसी लोगों से मनमुटाव बढ़ा देगा, निजी लोगों से धोखे की संभावना बढ़ जाती है, आपसी मनमुटाव बढ़ जाता है। पितृ संबंधित लोग, कौन से लोग? जो पैतृक संबंध से लोग हैं, पिता के संबंध से जो लोग हैं, उनसे झगड़ा, विवाद, मनमुटाव या एक तरह का तनाव दिखा जा सकता है। लेकिन साथ ही साथ ये रोग का सूचक है क्रॉस का चिन्ह, जहां भी जिस भी अवस्था में दिखाई देता है ये क्रॉस का चिन्ह रोग का सूचक है। कुछ लोग मानते हैं कि ये मृत्यु का सूचक है, मैं इससे सहमत नहीं हूं। हम आमतौर पर मानते हैं ये दुर्घटना का सूचक होता है, और दुर्घटना का सूचक होने के साथ साथ यदि यहाँ एक जरूर होगा कि यदि आपको कहीं दिखाई दे कि जीवन रेखा के अंत में आपको क्रॉस दिखाई दे रहा है, यानी क्रॉस से टकरा कर जीवन रेखा रुक गई है, अब हाँ, अब ये दुर्घटना मृत्यु कारक हो सकती है यदि हाथ के बाकी लक्षण भी ऐसे ही दिखाई दें, कुछ ऐसी ही आयु हाथ में पूरी गणना करने पर ज्ञात हो और उस अवस्था में ये क्रॉस हो, तो ये दुर्घटना से मृत्यु का सूचक हो सकता है, एक गंभीर बीमारी से आकस्मिक मृत्यु का सूचक हो सकता है। किंतु यदि आपको दिखाई दे रहा है कि जीवन रेखा इससे भी आगे चल रही है तो यह रोगकारक है और मृत्यु की संभावना केवल तभी होगी यदि हाथ की बाकी आयु की गणना करने पर आपको पता चले कि आयु समाप्त हो रही है। इसके बाद अब हम बात करते हैं मंगल रेखा की। यदि आपको मंगल रेखा पर क्रॉस का चिन्ह दिखाई दे, कहीं पर भी क्रॉस छू रहा है मंगल रेखा को या मंगल रेखा के ऊपर बना हुआ है, तो ऐसी स्थिति में मंगल जैसे कि आ, मैंने बताया कि उत्साह का कारक होती है, आत्मविश्वास का कारक होती है, तो मंगल रेखा इंटरनल जो कैपेसिटी है उसको बढ़ाती है। तो ऐसा व्यक्ति में उत्साह की कमी हो जाती है उस पीरियड में। एक दूसरा और बात कि क्रॉस को लेकर हम आयु को लेकर ठीक ठीक गणना नहीं कर सकते, क्योंकि क्रॉस जो है जब उभरता है, कभी-कभी अचानक उभर आता है, और जब हाथ में अचानक से क्रॉस उभर रहा हो, कोई भी अशुभ संकेत यदि उभर कर आ रहा हो, तो उसके तुरंत समय में आपको कुछ ही दिनों में उसका परिणाम दिखाई देने लगता है, और जैसे ही ये समय बीतता है ये फिर से गायब होने लगता है और धूमिल होकर मिट जाता है या किसी और शुभ चिन्ह में बदल जाता है। तो यहाँ यदि आपको मंगल रेखा पर क्रॉस चिन्ह किसी के दिखाई दे, तो मंगल रेखा पर क्रॉस चिन्ह का मतलब है कि आपको आत्म उत्साह, जो अंदरूनी उत्साह है उसकी कमी होगी। आपके जो नज़दीकी आसपास लोग हैं उनको दुर्घटना का शिकार होना पड़ सकता है, ये इसका भी संकेत हो सकता है। यानी कि जो आपके ऐसे लोग जो आपको सपोर्ट बहुत करते हैं उनको हानि का संकेत हो सकता है एक तरह से। जो आपके बहुत नज़दीकी लोग हैं और आकस्मिक इमरजेंसी स्थिति में आपके साथ सपोर्ट में रूप में खड़े हैं उनको भी हानि का संकेत हो सकता है। और इसे बाकी विश्लेषण के साथ समझना होगा, लेकिन ये जरूर है कि उत्साह की कमी करता है और ऐसे व्यक्तियों को चिंता पैदा करता है एक तरह से। अब यदि आपको क्रॉस दिखाई दे रहा है किसी व्यक्ति के आ, मस्तिष्क रेखा पर, अब मस्तिष्क रेखा पर क्रॉस दिखाई देना सर के संबंधित रोग, सिर पर चोट, सरदर्द या माइग्रेन जैसी समस्याएं, इस तरह के संकेत दिखाई देंगे। आपको हाथ के बाकी दोषों के साथ ऐसा देखना होगा। यदि सूर्य खराब है और सूर्य के संबंधित रोग दोष आपको दिखाई दे रहे हैं कि हाथ में होने की संभावना बहुत है, तो ऐसी स्थिति में सिर के संबंधित और आंखों के संबंधित रोग दोष ज़्यादा दिखाई देंगे। आमतौर पर देखा गया है कि यदि ये सूर्य रेखा के नीचे क्रॉस दिखाई दे, सॉरी सूर्य पर्वत के नीचे यदि क्रॉस दिखाई दे, मस्तिष्क रेखा पर, तो ऐसी स्थिति में इसकी संभावना बहुत ज़्यादा होती है कि ऐसे व्यक्ति को आंखों के संबंधित समस्याएं हो सकती हैं और वो ब्रेन से जुड़ी हो सकती हैं या फिर वो ब्रेन से जुड़ी हुई नहीं भी होंगी, लेकिन आंखों की रोशनी कमी हो सकती है। कभी-कभी ऐसे लोगों को क्या होता है कि अंधेरे में रात्रि के समय कम दिखाई देने की समस्या, जिसे आमतौर पर रतौंधी बोल देते हैं, ऐसे रोग वाले लोगों में भी ये संभावनाएं काफ़ी देखी गई हैं। और दूसरा, सिर पर चोट लगने वाली जो रोग हैं, ऐसे लोगों में भी हमने क्रॉस के चिन्ह को काफ़ी प्रभावशाली पाया है। अब दूसरा, ये जो चिन्ह हो गया हमारा क्रॉस का, यदि मस्तिष्क रेखा पर है, यदि आपको हृदय रेखा पर क्रॉस का चिन्ह दिखाई दे, हृदय रेखा पर क्रॉस का चिन्ह हृदय संबंधित समस्याओं को दर्शाता है, हालांकि गंभीर रूप से ऐसा नहीं होता है। साथ ही साथ आपके नज़दीकी लोग जिनसे आप दिल से जुड़े हुए हैं, आपके वो लोग जिनसे आपका आत्मीय जुड़ाव है, आप जिनसे प्रेम करते हैं, या जो आपके मित्र हैं या जो आपके प्रेमी हैं, उनसे धोखे की संभावना बहुत रहती है। एक संभावना है। दूसरा, हृदय संबंधित रोग हो सकते हैं। तीसरा, जिनमें ये क्रॉस दिखाई देता है, क्रॉस का यहाँ हृदय रेखा पर दिखाई देना एक तरह से ये भी है कि ऐसा व्यक्ति बार-बार दुखी होता है, घटनाएं ऐसी घटती हैं उसके आसपास कि वो दुखी होता है। जब भी आपके हाथ में ये रेखाएं उभरने लगे, हृदय रेखा पर क्रॉस आपको दिखाई देने लगे, तो समझिए कि नज़दीक कोई ऐसी घटना या हृदय संबंधित रोग दोष होते हैं। तो आपको इस घटना को ध्यान रखते हुए अपनी चिकित्सीय सलाह लेनी चाहिए और अपने आसपास के लोगों को एनालाइज करना चाहिए कि कौन ऐसा व्यक्ति आपके आसपास हो सकता है जो आपको दुर्घटना या धोखे की संभावनाएं दे सकता है। अब यदि आपको हृदय पर ऐसा दिखाई दे रहा है, अब यदि आपको क्रॉस का चिन्ह दिखाई दे सूर्य रेखा पर, सूर्य रेखा पर कहीं पर क्रॉस का चिन्ह या आमतौर पर दिखाई दे जाता है, सूर्य रेखा पर क्रॉस का चिन्ह बहुत समस्याएं पैदा करता है संबंध में कि ऐसे व्यक्ति को सफलता आसानी से नहीं मिलती है, बहुत ज़्यादा संघर्ष रहता है, लोग ऐसे व्यक्ति से बुरा जल्दी मान जाते हैं, ऐसे लोगों को बार-बार बिना कुछ किए भी अपमानित होना पड़ जाता है। तो दोष बहुत लगाते हैं ऐसे लोगों पर, क्रेडिट नहीं मिलता है, काम ये बहुत करते हैं, मेहनत ये बहुत करते हैं, इन्हें क्रेडिट नहीं मिल पाता है। एक ये समस्या भी इन लोगों में रहती है। दूसरा, अगर हम बात करते हैं कि ये क्रॉस अगर आपको टच कर रहा है सिर्फ सूर्य रेखा को, सूर्य रेखा है एकदम साफ सुथरी, उसको टच कर रहा है तो भी इसका प्रभाव दिखाई देगा, लेकिन थोड़ी मात्रा कम होगी। यदि बिल्कुल लाइन के ऊपर ही क्रॉस बना हुआ है, अब प्रभाव थोड़ा बढ़ जाएगा। अब क्रॉस जितना गहरा होगा, कहीं भी किसी भी रेखा पर क्रॉस जितना गहरा होगा, प्रभाव उतना अधिक होगा। अब यदि क्रॉस को कोई और रेखा आकर काट रही है, बदल रही है, तो उसका प्रभाव भी उस हिसाब से बदल जाएगा जैसे चिन्ह में वो बदल रहा है। तो अगर आपके हाथ में ऐसा क्रॉस कोई है और आप पूजा उपासना करते हैं, आप मान लीजिए आपके सूर्य पर्वत पर क्रॉस है, आप सूर्य संबंधित पूजा उपासना करते हैं, आप आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करते हैं, आप सूर्य की उपासना करने लगते हैं, आप अपने जो है सूर्य को बलि करने के लिए मुद्राओं मुद्राओं द्वारा ध्यान करने लगते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि आपके हाथ में ये चिन्ह जो हैं इनमें बदलाव होने लगता है। इनके संबंध में मैं विस्तृत वीडियो बनाऊंगा, बहुत जल्दी ऐसी वीडियो आएंगी जिनमें आपके इस तरह के उपाय होंगे जिनमें हम रेखाओं में परिवर्तन करने की कोशिश कर सकते हैं। आप उसके लिए एफर्ट कर सकते हैं जिससे रेखाओं में बदलाव हो जाता है। ऐसी मुद्राएं, ऐसे ध्यान, ऐसी प्रार्थनाएं हैं। तो अब आगे हम बढ़ते हैं कि अगर हम किसी व्यक्ति के भाग्य रेखा पर आपको चिन्ह दिखाई दे क्रॉस का, अब भाग्य रेखा पर क्रॉस का चिन्ह जो है अलग अलग अवस्थाओं में अलग अलग दिखाई देगा प्रभाव उसका, ठीक है। तो यहाँ अगर आपको केतु के हिस्से पर आपको चिन्ह दिखाई दे कि क्रॉस का चिन्ह है और ये भाग्य रेखा से जुड़ा हुआ है या भाग्य रेखा पर ही क्रॉस का चिन्ह है, तो ऐसी स्थिति में हम क्या देखते हैं, एक तो बचपन में ऐसे व्यक्ति को काफ़ी ज़्यादा संघर्ष, काफ़ी ज़्यादा दुख और समस्याएं देखनी पड़ती हैं, किंतु अगर आपको बड़े हो गए हैं और फिर आपके हाथ में केतु पर्वत पर क्रॉस का चिन्ह उभर रहा है जो भाग्य रेखा पर बना हुआ है, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, धन संचय नहीं हो पाता है, धन भागता बहुत जल्दी, जितना आप कमाते हैं सब भाग जाता है, आपके पास जमा कुछ नहीं होता, खो देते हैं आप, बना बनाया काम आपका खो जाता है। एक बात। दूसरा, अगर आपको यहां दिखाई दे कि राहु के क्षेत्र में आपको क्रॉस दिखाई दे भाग्य रेखा पर, राहु के क्षेत्र में क्रॉस काफी हाथों में देखा जाता है। राहु के क्षेत्र में क्रॉस वाला व्यक्ति बहुत ज्यादा संघर्ष करता है, बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद भी सफलताएं बहुत थोड़ी सी मिलती हैं और ये संघर्ष लगातार जारी रहता है। यदि आपको हृदय रेखा के ऊपर के हृदय ऊपर की ओर यहाँ संघर्ष दिखाई दे, यहाँ क्रॉस दिखाई दे, तो ऐसे व्यक्ति को संघर्ष बाद की आयु में अधिक देखने को मिलता है। और ये भी एक बात है कि ऐसा व्यक्ति अपने भाग्य का निर्माण करते हुए जब अंतिम चरण में सब कुछ जो उसने बनाया है कभी-कभी वो खो देता है। अगर भाग्य रेखा का अंत क्रॉस पर हो रहा है, ये बहुत खराब संकेत होता है। इसका मतलब आपने जो कुछ जीवन में पाया है अधिकतर आप उसे, उसमें से अधिकतर अगर आप किसी को दे नहीं देते हैं तो आपके पास जो भी है उसमें से अधिकतर वो नष्ट हो जाता है या उसे लोग लेकर भाग जाते हैं। इस तरह बहुत हानिप्रद, बहुत अशुभ संकेत जो हैं वो ये एक क्रॉस के रूप में देखा जाता है। तो क्रॉस जो है हाथ में कहीं भी होना बुरा है, किंतु भाग्य रेखा पर क्रॉस जो है वो अधिक बुरा फल, अधिक संघर्ष, अधिक चिंताएं, अधिक असफलताओं को द्योतक होता है। तो ये चिंता जरूर करेंगे। इसके लिए भी उपाय कुछ किए जा सकते हैं, जिसके लिए मैं अलग-अलग सेपरेट सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, तो आप उसके लिए निश्चिंत रहें, वीडियोस आएंगी, उपाय के संबंध में भी आएंगी। अगर हम बात करते हैं कि यात्रा रेखा पर आपको किसी के क्रॉस दिखाई दे, अब यात्रा रेखा पर यदि क्रॉस है तो ऐसे व्यक्ति को यात्राओं से बार-बार अड़चने, बाधाएं, यात्रा हो नहीं पाती हैं, कभी-कभी यात्राओं से हानि होती है। जलीय यात्राओं से ऐसे व्यक्ति को ज़्यादा हानि की संभावना रहती है, तो जल के मार्ग से यात्रा ऐसे व्यक्ति को नहीं करनी चाहिए। लेकिन यात्राओं में सफलता भी ऐसे व्यक्ति को कम मिलती है, बहुत ज़्यादा अड़चने आती हैं ऐसे व्यक्ति को।
अगर हम बात करते हैं किसी व्यक्ति के आपको विवाह रेखा पर क्रॉस दिखाई दे रहा है, अगर विवाह रेखा के ऊपर क्रॉस है बीच में, तो ऐसे व्यक्ति के वैवाहिक जीवन में समस्याएं, पत्नी को भयंकर रोग जैसी कुछ समस्याएं दिखाई दे सकती हैं। किंतु यदि बाद की अंत में क्रॉस है तो विवाह का दुखांत हो जाता है, वैवाहिक जीवन टूट जाता है, या पत्नी के साथ कोई दुर्घटना की समस्या हो सकती है, पति के साथ या पत्नी के साथ दुर्घटना की समस्या हो सकती है। ऐसे संकेत इसमें हो सकते हैं यदि हाथ में बाकी अशुभ चिन्ह भी हों। लेकिन यदि बाकी अशुभ चिन्ह नहीं है तो ये एक तरह के बहुत भयंकर झगड़े और तनाव का संकेत देता है। इसके साथ अगर हम बात करते हैं कि आपको संतान रेखाएं जो विवाह पर खड़ी होती हैं, विवाह रेखा पर, इन संतान रेखाओं पर यदि क्रॉस दिखाई दे तो ऐसे व्यक्ति को पहले तो संतान प्राप्ति में ही बहुत दिक्कत होती है, लेकिन यदि संतान प्राप्ति हो जाए तो उसके बचने की संभावना बाल्यकाल में बहुत कम रहती है, किंतु उसके बाद भी उनमें रोग समस्याएं अधिक रहती हैं। यदि वो जीवित रहते हैं तो उन्हें समस्याएं अधिक रहती हैं। तो ये क्रॉस जो है अगर संतान रेखा पर है तो संतान के लिए अशुभ होगा, पत्नी रेखा पर है तो पत्नी के लिए अशुभ होगा। इस तरह से हम इसका प्रेडिक्शन कर सकते हैं। और पर्वतों पर इसका क्या फल होता है अलग अलग, उसके लिए मैंने पूरी एक वीडियो बनाई है, उसका लिंक आई बटन में मैं दे दूंगा, तो आप उसे देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मुझे लगता है आपने इसे अच्छे से समझ लिया होगा। अगली वीडियो में अगले विषय के साथ, तब तक आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।